So good morning everyone. तो हम लोग ट्रिग्नोमेट्री का मैं एक वीडियो अपलोड कर दिया था, उसमें मैं बताया था कि आखिर साइन ही क्यों रखा गया, दूसरा क्यों नहीं बोलते उसको। तो मैं बताया था कि एक्चुअल में लैटिन वर्ड साइनस से आया, जिसका मतलब कैविटी या बे या गल्फ होता है, और ये जैसे गल्फ जो होता है वो आ, आ, इस टाइप से शेप में रहता है, वैसे ही हमारा जो ट्रायंगल है राइट एंगल ट्रायंगल, वो क्या हो जाता है, ऐसे ट्रायंगल ओपन होते जाता है, इसलिए इसका नाम क्या रख दिया गया, साइन रख दिया गया। तो साइन थीटा इक्वल टू क्या हो जाता है, पी बाई एच, ये बताया था परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय हाइपोटेनस। अब बच्चों आज के लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज के लेक्चर में हम लोग ये पढ़ने वाले हैं, ये बताने वाला हूं कि ये कॉस थीटा कहां से आया, कैसे हुआ। तो बच्चों चलो लिखते हैं। सबसे पहले मैं लिखता हूं कि sine theta, sine theta equal to क्या लिखे थे हम लोग, पी बाई एच लिखे थे, है ना, यही चीज लिखे थे, साइन थीटा इक्वल टू लिखे थे, पी बाई एच लिखे थे। अब देखो, अब बच्चों ये बताओ, ये है मेरे पास क्या है, ट्रायंगल है, ये है क्या है, ट्रायंगल। ये ट्रायंगल में मैं ये है थीटा, ये है मेरे पास पी, ये है बेस और ये है हाइपोटेनस। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बेस किसको बोला जाता है, परपेंडिकुलर किसको बोला जाता है। बच्चों कुछ कंट्री में है ना, जैसे अमेरिका की बात करूं तो अमेरिका में इसी परपेंडिकुलर को ऑपोजिट भी बोलते हैं, ऑपोजिट साइड, ऑपोजिट भी बोलते हैं। इस बेस को याद रखना एडजेसेंट भी बोलते हैं, एडजेसेंट हम लोग भी बोल सकते हैं, किसी बुक में दिखा रहता है एडजेसेंट और ऑपोजिट। ऑपोजिट क्यों, इस एंगल के ऑपोजिट साइड है और इस एंगल का एडजेसेंट है, ये ये जस्ट बगल में जुड़ा हुआ है, तो ये एडजेसेंट कहलाता है, ये कहलाता है ऑपोजिट कहलाता है। तो ये ऑपोजिट साइड होता है, ये एडजेसेंट साइड होता है। तो दो लिख लिए हम लोग, है ना। तो हम लोग क्या यूज करेंगे, बेस यूज करेंगे और परपेंडिकुलर यूज करेंगे। तो बच्चों उन्होंने क्या देखा, पुराने लोगों ने क्या देखा कि जब भी साइन में 60 डिग्री करते, जब भी सॉरी जब भी 60 डिग्री एंगल बनाते थे, हमेशा पी और एच की वैल्यू कितना आता था, 0.866, जिसकी वैल्यू होती है अंडर रूट थ्री बाई टू। आपको पता होनी चाहिए, रटते नहीं है बच्चों की sine 60 equal to under root three by two आया क्यों, है ना, क्योंकि पुराने टाइम में क्या करते थे, सब वो लोग रेशियो को ट्राई करते थे, और रेशियो को जब ट्राई करते गए, टोटल छह रेशियो किए उन्होंने ट्राई, हर बार क्या पाया पता है, सेम पाया, सेम की वैल्यू पाते थे। जब पी बाई एच करते थे तो सेम वैल्यू पाते थे, कभी एच बाई पी करते थे तो अलग वैल्यू पाते थे। लेकिन ये वैल्यू जो होता था वो किसी भी ट्रायंगल के लिए, किसी भी ट्रायंगल के लिए आप ट्रायंगल को कितना भी बड़ा बना लो, उस एंगल पे उसकी वैल्यू हमेशा और हमेशा क्या आता था, फिक्स आता था, हमेशा वैल्यू सेम आता था। प्लीज इस चीज को याद रखना। अब हुआ क्या पता है, साइन थीटा की वैल्यू तो समझ गए। तो बच्चों आप एक एक वर्ड सुने होंगे जो जब मैं अपने क्लास में लाइन एंड एंगल्स पढ़ाता हूं तो एक आता है complementary angle, complementary angle, complementary, complementary angle, angles या बोल सकते हो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। तो बच्चों सपोज मैं एक डायग्राम बनाया ऐसे, ये सपोज ये थीटा वन है, ये वाला है थीटा टू। पता है ये दोनों की वैल्यू, यदि दोनों की value theta one plus theta two जो है, ये थीटा है ना, दोनों थीटा वन और थीटा टू, इसको अच्छे से लिख लेते हैं, अदरवाइज बोलोगे भैया कैसे बना देते हो आप, तो मिट गया वापस। चलो तो ये थीटा वन और थीटा टू को मैं लिख देता हूं theta one plus theta two equal to ninety degree. जब भी ये complementary angle theta one plus theta two ninety degree आता है तो समझ लो वो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है। तो बच्चों दोनों का इसका और इसका ऐड कितना होनी चाहिए, 90 डिग्री। इसके पूरे डिटेल पढ़ने हैं तो बच्चों मैं लाइन और एंगल्स का भी वीडियो डालूंगा, तो आप इजीली वहां से देख सकते हो, आपको एक एक चीज समझ में आएगा। मैं पहले भी बताया हूं कि मैं I don't believe on रट्टाफिकेशन, मैं रट्टाफिकेशन पे बिलीव नहीं करता। मैथ्स एक सब्जेक्ट है जिसको आप ऐसे जो आसपास हो रहा है वही चीज को समझना रहता है, कोई फॉर्मूले वॉर्मूले रटने की जरूरत है नहीं, है ना। तो बच्चों ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल जो होता है वो theta one plus theta two equal to होता है 90 डिग्री। अब देखते हैं, चलो ये हो गया थीटा, ये बताओ ये एंगल कितना होता है, 90 डिग्री। एक ट्रायंगल के बारे में मैं जानता हूं, ट्रायंगल, ट्रायंगल के बारे में क्या जानता हूं कि ट्रायंगल के सभी एंगल्स का जो सम होता है वो कितना होता है बच्चों, कितना होता है ट्रायंगल के। यदि मैं ट्रायंगल की बात करूं, तीन एंगल है ट्रायंगल में, angle, angle one, angle two, angle three, तो इसका टोटल ऐड कितना होता है 180 डिग्री। तो इसका मतलब है कि ये 90 डिग्री प्लस थीटा और ये वाला एंगल कुछ आएगा, तो चलो इसको भी निकाल लेते हैं। ये एंगल यदि इस, इस एंगल को निकालते हैं तो थीटा प्लस 90 प्लस इसको यदि मैं थीटा वन या बोल दूं तो ये हो जाएगा 180 डिग्री। अब थीटा वन को निकाल के देखो, थीटा वन तो हो जाएगा 180 माइनस 90 माइनस थीटा, तो ये क्या हो जाएगा 180 में 90 माइनस थीटा। तो बच्चों ये वैल्यू क्या आ गया, 90 माइनस थीटा आ गया वैल्यू, ये वाला वैल्यू कितना है 90 माइनस थीटा। अब ये हो गया 90 माइनस थीटा और ये हो गया 90 डिग्री। अब चलो इसका जब साइन, साइन थीटा निकाल रहे थे तो P by H था, ये P था, P और P मतलब ऑपोजिट, तो इस, इस एंगल का ऑपोजिट ये था, एडजेसेंट जुड़ा हुआ ये वाला था, एडजेसेंट जुड़ा वाला ये था। अब मुझे चलो ट्राई करते हैं, साइन का देखते हैं, साइन 90 माइनस थीटा का देखते हैं। बच्चों यहां पे चले गए, यहां पे ये 90 माइनस थीटा, तो ये बताओ इसका परपेंडिकुलर कौन है, ऑपोजिट ये वाला है ये, और ये बताओ इसका हाइपोटेनस इसका ही कौन है, ये वाला है। तो मैं लिख सकता हूं कि b by, ये हो गया b by, लिख सकता हूं बच्चों इसी को देखो b by h, ये वाला परपेंडिकुलर बिहेव कर रहा है अब, और ये वाला हाइपोटेनस तो वही है सेम। तो बच्चों ये बताओ, ये जो है, अब मैं इसको लिख सकता हूं, क्या है ये? कॉम्प्लीमेंट ऑफ, ये क्या है? Complement of sine theta. Sine theta का, इस साइन थीटा का ये क्या है? कॉम्प्लीमेंट है। कैसे बोल दिए भैया कॉम्प्लीमेंट है? कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स कैसे है, आप कैसे बोल दिए? तो बच्चों इसको और इसको ऐड करके देखो, जैसे थीटा वन और थीटा टू को ऐड करता था कितना आता था? 90 डिग्री आता था। तो ये क्या है? कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है किसका? ये देखो थीटा और 90 माइनस थीटा, तो इसको कितना बनेगा दोनों मिला के 90 डिग्री। तो मैं क्या लिख सकता हूं? कॉम्प्लीमेंट ऑफ या complementary angle of sine theta. तो कॉम्प्लीमेंट है, ये देखो कॉम्प्लीमेंट ऑफ साइन थीटा और कॉम्प्लीमेंट ऑफ साइन थीटा, ये देखो कॉम्प्लीमेंट ऑफ साइन थीटा, इसीलिए इसको कॉस थीटा इक्वल टू होता है बी बाई एच। ये देखो बच्चों ये होता है complement of sine theta equal to हो जाएगा बी बाई एच। ये देखो, अब चलो फिर स्टडी करते हैं। अब हम लोग किसका स्टडी किए हैं? पी बाई एच का। चलो कुछ और स्टडी करते हैं, चलो इसके बारे में और स्टडी करते जाते हैं और स्टडी करते हैं। एक्चुअल में मेरे ना क्या है, सर्दी के दिनों में थोड़ा सा गले में प्रॉब्लम रहता है, सो प्लीज़ इसमें आप ध्यान नहीं देना, नहीं देना है। आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइम जो चीज़ है वो ये है कि आपको कॉन्सेप्ट को सीखना है कि ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। अब बच्चों उन्होंने स्टडी तो किसका कर लिया, स्टडी किया किसके बारे में? पी बाई एच के बारे में स्टडी किया, जिसका जब भी 60 डिग्री होता था वैल्यू आता था 0.866। ऐसे ही अलग अलग स्टडी कर दिए। तो उन्होंने दूसरा और क्या क्या स्टडी किया बच्चों, टोटल सिक्स स्टडी किया था। तो एक स्टडी ये भी किया, ये पी था, ये थीटा लिख देता हूं, ये क्या है, ये बी है, अरे यार ये बी है और ये क्या है, एच है, ये थीटा है। बच्चों ये बताओ, जब उन्होंने पी बाई बी का स्टडी किया था, पी बाई बी का स्टडी किया था 60 डिग्री पे, तो वैल्यू कितना आ रहा था, कितना आ रहा था 1.73, ऐसे ही कुछ आ रहा था, 1.734, यही वैल्यू आ रहा था। हर बार जब angle theta degree equal to कितना होता था 60 डिग्री, तो यही मिलता था। तो इसके बारे में भी वो लोग बहुत ज्यादा स्टडी किए थे। अब पता है इसको, इसको उन्होंने क्या बोल दिया पता है, इसको उन्होंने बोल दिया टैन, उसको उन्होंने बोल दिया tan theta, tan theta equal to उन्होंने बोल दिया पी बाई बी। अब बहुत सारे बच्चे लोगों के माइंड में आएगा, भैया आपका साइन कद बता दिए, कॉस का भी बता दिए, लेकिन टैन कैसे लिख दिए वो नहीं बताए। तो बच्चों प्लीज थोड़ा सा वेट करो, जब मैं सर्कल में जाऊंगा, इसका कॉन्सेप्ट मैं शुरू में बताया था कि पुराने लोग सर्कल और ट्रायंगल के बारे में बहुत स्टडी करते थे, वहां से आपको आंसर मिल जाएगा कि टैन, टैन कैसे बोला गया और सेक कैसे बोला गया। तो अभी के टाइम में देखते हैं टैन थीटा, पूरा धीरे धीरे प्लीज समझ में सब आते जाएगा। टैन थीटा उन्होंने ये वाले और ये वाले वैल्यू को पी बाई बी ले लिया, तो बच्चों ये हुआ परपेंडिकुलर और ये हो गया बेस, ये हुआ परपेंडिकुलर और ये हो गया बेस। तो चलो इसके भी कॉम्प्लीमेंट निकालने का ट्राई करते हैं, कॉम्प्लीमेंट निकालने का इसका भी ट्राई करते हैं। एक मिनट ना बच्चों, कॉम्प्लीमेंट है ना, तो इसको भी कॉम्प्लीमेंट ट्राई करते हैं। कॉम्प्लीमेंट ऑफ टैन थीटा, इसका भी कॉम्प्लीमेंट। तो बच्चों इसका कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, ये वाला वैल्यू, ये वाला कितना है 90 माइनस थीटा, अभी बनाया हूं मैं, तो tan 90 minus theta equal to P by B होता है। अब बच्चों इसके लिए पी कौन सा हो जाएगा, इस 90 माइनस थीटा के लिए पी कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा ऑपोजिट, मतलब ये परपेंडिकुलर, और ये क्या हो जाएगा, ये, ये प्लीज देख लो, ये वाला क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। तो क्या लिख सकता हूं इसको मैं, B by P, B by P दिख रहा है, पी बाई बी, और ये हो गया बी बाई पी हो गया। और इसी कॉम्प्लीमेंट ऑफ, ये देखो कॉम्प्लीमेंट ऑफ टैन थीटा, इसीलिए इसको बोला जाता है कॉट थीटा, इसलिए ये होता है P by B cot theta. Complement of tan, complement होता है और कॉम्प्लीमेंट है इसलिए इसको बोलते हैं tan cot theta equal to हो जाता है बी बाई पी हो जाता है। सेम उन्होंने और किसका स्टडी किया बच्चों, उन्होंने किसका और स्टडी किया, बहुत ज्यादा स्टडी करते गए, उन्होंने किसका स्टडी किया पता है, चलो देखते हैं। तो ये पी था, ये बी था और ये एच था, और ये क्या है, थीटा है। तो पता है उन्होंने इसका भी स्टडी किया है, सबका मैं बता रहा था ना, रेशियो स्टडी करते गए, तो H by, H by B का भी स्टडी कर दिए गए। पता है इसी एच बाई बी को, इसी एच बाई बी को, एच बाई बी को प्लीज बच्चों याद रखना, एच बाई बी को उन्होंने क्या बोला पता है, सेक थीटा, सेक थीटा बोला। किसको, एच बाई बी के रेशियो को। ये भी हर बार जैसा भी ट्रायंगल बनाते थे हर बार सेम आता था, इसको सेक थीटा बोल दिए, सेक थीटा बोल दिए, सेक थीटा। अब फिर आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा, भैया साइन वाला तो आंसर दे दिए थे आप, तो साइन का कॉम्प्लीमेंट कॉस पता चल गया, लेकिन मुझे टैन का आंसर नहीं बताए हो आप, क्यों आया ये, मुझे सेक का आंसर आप नहीं बताए हो कि सेक क्यों लिखा गया। बच्चों वेट कीजिए, है ना। तो ये सेक थीटा इक्वल टू हो गया H by B, H by B. अब बच्चों इसका कॉम्प्लीमेंट, ये एक एंगल ये हो जाएगा 90 माइनस थीटा, ये हो गया 90। तो ये बताओ इसका, इसका, इसको लिखो सेक, Sec 90 minus theta, sec 90 minus theta, इसको मतलब इसका आप निकाल के देखो, इसको हम नहीं बोलेंगे हम लोग, इसका आप निकाल के देखो बच्चों, सेक 90 माइनस थीटा का, सेक 90 माइनस थीटा का, सेक थीटा इक्वल टू क्या होता है, h divided by b, hypotenuse divided by base. देखो हाइपोटेनस डिवाइडेड बाय बेस। अब देखो इसके लिए सेक 90, इसको लिए, इसके लिए देखो हाइपोटेनस तो ये है, लेकिन बेस कौन हो गया, ये पी हो गया, तो इसको क्या लिख सकता हूं, h by p, h by p हो गया। और बच्चों ये बताओ ये क्या था, ये कॉम्प्लीमेंट ही था। चलो थोड़ा सा मूव कर लेता हूं मैं इसको इधर। तो बच्चों ये क्या था, ये क्या था, कॉम्प्लीमेंट ही तो था। कॉम्प्लीमेंट ऑफ किसका कॉम्प्लीमेंट था, सेक थीटा का, तो इसीलिए कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेक थीटा, इसलिए कोसेक थीटा इक्वल टू क्या हो जाता है, एच बाई पी हो जाता है। क्या होता है, एच बाई पी। तो ये आ गया कोसेक थीटा। तो बच्चों मेरे को लगता है आपको साइन थीटा कैसे नाम आया वो बता दिया, कॉस थीटा का नाम कैसे पड़ा वो बता दिया, टेन और सेक नहीं बताया हूं, बट कॉट थीटा का नाम कैसे पड़ा है और कोसेक थीटा का नाम कैसे पड़ा ये चीज जरूर बता दिया हूं आपको। बच्चों प्लीज याद रखना, इसी को सब ऐसे ही देखना है, रटना नहीं है। अब अगला नंबर अब आता है कि कैसे इसका नाम पड़ा, वो चीज बताता हूं मैं। तो चलो इसको भी देखते हैं। चलो चलो अब देखो बच्चों, तो पुराने टाइम में मैं क्या बताया था कि पुराने टाइम के जो ओल्ड पीपल हैं, ओल्ड पीपल वो सबसे ज्यादा इंटरेस्ट लेते थे किसमें, सर्कल एंड ट्रायंगल में। सर्कल और ट्रायंगल के बारे में बहुत ज्यादा स्टडी करते थे। तो वो उन्होंने क्या किया कि चलो, अ, थोड़ा सा सर्कल का, इवन आप मानोगे कि नहीं, पुराने लोग हर क्वेश्चन का मैथमेटिक्स का जो स्पेशली जियोमेट्री वाला था, ट्रिग्नोमेट्री वाला था, ये सबको सर्कल से कनेक्ट करने का ट्राई किए थे। प्लीज याद रखना, उन्होंने क्या किया, एक कॉन्सेप्ट पुराने लोगों ने ही सोचा यूनिट सर्कल के बारे में। यूनिट सर्कल, अब एक क्वेश्चन उठेगा कि भैया ये यूनिट सर्कल क्या है, अचानक कहां से आ गए आप यूनिट सर्कल में? तो बच्चों आप देखते जाइए, यूनिट सर्कल अचानक से कहां से पहुंच गए। तो ऐसा सर्कल, ऐसा सर्कल जिसका रेडियस, जिसका रेडियस कितना हो, वन यूनिट हो। बच्चों वन यूनिट फिर बोलोगे सर वन यूनिट मतलब क्या? बच्चों one centimetre, one M M, one metre, one kilometre, आप कुछ भी रख सकते हो, वन यूनिट हो। इसका मतलब आप बोलना चाह रहे हो क्या भैया ऐसा कुछ है क्या? ये सर्कल का हो गया सेंटर और ये हो गया यहाँ पे, ये जो है ये वन बोलना चाह रहे हो आप, इसका मतलब मैं बोलूँगा हाँ बिल्कुल यही समझ रहे हो आप। इसका रेडियस कितना है? वन है। दिख रहा है बच्चों इसका रेडियस कितना है? वन है इसका रेडियस। तो ये होता है यूनिट सर्कल। अब बोलोगे भैया यूनिट सर्कल ही क्यों लिया गया, तो उसका भी रीजन बताऊँगा मैं, अभी देखते जाओ। ये यूनिट सर्कल मतलब ऐसा सर्कल जिसका रेडियस कितना हो, वन यूनिट हो। अब क्या आया, उन्होंने एक कॉर्ड खींच दिया। कॉर्ड देखते हैं, चलो उन्होंने क्या किया, एक कॉर्ड खींच दिया। कॉर्ड क्या खींचा, कॉर्ड खींच दिया। कॉर्ड ये बनाया, क्या बना बनाया, कॉर्ड बना दिया। बच्चों इसको कुछ एंगल ले लिया मैं थीटा, अच्छे से ध्यान देना, ये कुछ एंगल ले लिया मैं थीटा, है ना, एंगल ले लिया थीटा। अब देखो मैं ऐसा करता हूं कि इसको आ, एक लाइन और बना लेता हूं मैं, एक लाइन बना लेता हूं इसमें, लाइन इसमें होगा। अब देखो बच्चों ये इसको कौन सा एक्सिस मानूँगा मैं, एक्स एक्सिस, इसको कौन सा एक्सिस मानूँगा मैं, वाई एक्सिस। प्लीज इसको ध्यान देना, है ना, अच्छे से ध्यान देना। अब बताओ बच्चों ये वाला जो लाइन है, ये और ये, इस वाले लाइन को क्या बोला जाता है, सिकंट। मैं पढ़ाया हूं, आप मेरे वीडियो को देख लेना सर्कल का। इस वाले लाइन को सेकंट बोला जाता है। ऐसा लाइन जो सर्कल को दो पॉइंट से काटे उसी को बोला जाता है सिकंट। एक और पढ़ाया था बच्चों, आपको शायद याद होगा, एक लाइन और बताया था मैं, कौन सा लाइन बताया था ये देखते हैं। एक और लाइन बताया था मैं, देखते हैं ना इसको थोड़ा सा।
ये ये बना दिया मैं, तो एक और लाइन बना दिया बच्चों। इसमें क्या चीज तुम्हें दिख रहा है? ये वाला लाइन क्या कहलाता था, इसको बोलते थे टेंजेंट। मैं बताया था मैं, इस वाले लाइन को क्या बोलते थे? टेंजेंट बोलते थे। इस वाले लाइन को क्या बोलते थे? सिकंट बोलते थे। इस वाले लाइन को सिकंट बोलते थे। इस वाले लाइन को क्या बोलते थे? टेंजेंट बोलते थे। ये सब मैं बताया हूं। इस वाले को कॉर्ड बोलते थे। अब चलो देखते हैं, क्या देखते हैं। मैं इसको थीटा को निकालने का ट्राई करता हूं। ये थीटा है तो ये वाला देखते हैं, थोड़ा सा शायद छोटा लगने लगेगा, तो बच्चों इसको हम लोग थोड़ा सा क्या करेंगे, बड़ा कर लेते हैं इसको, तो थोड़ा सा और बड़ा कर लेंगे, अदरवाइज क्या होगा, दिक्कत होगा। और थोड़ा बड़ा कर लेते हैं ताकि कहीं भी प्रॉब्लम ना आए। चलो इसको थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं तो फिर प्रॉब्लम नहीं आएगा। चलो तो ये वन दिख रहा है, यूनिट सर्कल क्या होता है, जिसका रेडियस वन होता है। ये थीटा हो गया। अब बच्चों चलो डेरिवाइव करते हैं। Sine, sine theta, sine theta equal to बच्चों इसके लिए ये पी है, ये, ये वाला पी है, है ना। मैं अभी इसको लिख देता हूं, इसको लिख देता हूं ओ, ये हो गया ए, ए ये हो गया बी। तो ये बताओ साइन थीटा इक्वल टू क्या होगा, ए बी यानी perpendicular divided by hypotenuse. Hypotenuse कितना है बच्चों, वन। हाइपोटेनस कितना है, वन। तो ए बी इक्वल टू क्या हो गया, ए बी इक्वल टू हो गया साइन थीटा। लिखते जाना है इसको, ए बी इक्वल टू है साइन थीटा हो गया। तो लिख देते हैं इसको, इसको छोटे से लिखते हैं, इसको छोटे में, ये है यहाँ पे साइन, ये है sine theta, A B, A B जो है साइन थीटा। वैसे ही बच्चों हम लोग क्या पढ़े थे, कॉस थीटा। कॉस थीटा के बारे में क्या पढ़े थे, कॉस थीटा के बारे में बताया था, क्या बताया था, ये, ये डिवाइडेड बाय आधार, मतलब आधार मतलब बेस, ओबी डिवाइडेड बाय ये वाला हाइपोटेनस कर्ण, तो ये है वन। तो कॉस थीटा, ये देखो ओबी, ओबी इक्वल टू क्या आ गया, कॉस थीटा आ गया, OB equal to cos theta आ गया। इसका मतलब ये वाला वैल्यू कितना आ गया, कॉस थीटा, और ये वाला आ गया साइन थीटा। देखते जाना, ये वाला थीटा है, ये वाला वैल्यू साइन थीटा आ गया, ये वाला कॉस थीटा आया। चलो यहाँ पे साइड में पहला डेराइव एक फॉर्मूला का करते हैं जिसको आप पढ़ते हो, साइन थीटा कॉस थीटा क्यों आया ये चीज तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, है ना। पहला डिराइव करते हैं कि साइन थीटा और कॉस थीटा मैं निकाल लिया। कैसे निकाला बच्चों, यूनिट सर्कल लिया। यूनिट सर्कल में क्या होता है, रेडियस होता है। क्या रेडियस होता है, यूनिट रेडियस। यूनिट रेडियस मतलब यूनिट सर्कल का रेडियस है, जिसको मैं यूनिट लिया हूं, वन लिया हूं। ये वाला आ गया साइन थीटा, ये वाला वैल्यू क्या आ गया, कॉस थीटा आ गया।
चलो ये वाला आ गया कॉस थीटा, दिख रहा है ये, इसी को मैं अलग से बना रहा हूं ना, इसी को अलग से बना रहा हूं, इस वाले को जो बना हुआ है उसको मैं अलग से बनाने का ट्राई कर रहा हूं, तो बच्चों आप लोगों को वो क्या होगा, क्लियर दिख जाएगा, है ना, क्लियर दिख जाएगा। तो ये कैसा बना हुआ है, ऐसा कुछ बना हुआ है, ये जीरो था, ये ओ था, ये ए है और ये बी है, ये साइन थीटा है और ये वाला कौन सा है, कॉस थीटा है और ये है वन। अब बच्चों पाइथागोरस थ्योरम जानते हो क्या होता है, हाइपोटेनस का स्क्वायर, ओ ए का square plus A B square plus O B square, perpendicular का स्क्वायर और बेस का स्क्वायर, जिसको हिंदी में आप क्या बोलते हो, हम लोग जब पढ़ते थे तो यही पढ़ते थे, कर्ण का वर्ग इक्वल टू बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग, है ना। तो अभी इसमें आते हैं, ये हो गया हाइपोटेनस का स्क्वायर, परपेंडिकुलर का स्क्वायर और ये हो जाएगा बेस का स्क्वायर। ओ ए का स्क्वायर करो तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा ए बी स्क्वायर करो ये हो जाएगा sine square theta plus O B square करो तो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। तो मैं लिख सकता हूं कि sine square theta plus cos square theta equal to क्या आ गया, वन आ गया। देख रहे हो बच्चों कितना इजी है ये, बहुत इजी है। Sine square theta plus cos square theta equal to one आ गया, ये sine square theta plus cos square theta equal to one आ गया। इसी को और बहुत सारे तरीके से लिख सकते हो बच्चों, आप कैसे अलग अलग तरीके से लिख सकते हैं देखते जाते हैं। थोड़ा सा मैं इसको इधर ले लेता हूं, इधर कैसे अलग अलग करके लिख सकते हैं। तो इसको और क्या लिख सकते हो आप, ऐसा नहीं लिख सकते क्या कि इसको ऐसा लिख सकते हो, बहुत सारे मैं देखा हूँ टीचर लोग इसको रटाते रहते हैं। Sine square theta equal to लिख सकते हो one minus cos square theta, लिख सकते हो ऐसा, sine square theta equal to लिख सकते हो one minus cos square theta. बच्चों एक वैल्यू आप लोग स्कूल में पढ़े होंगे, क्या पढ़े हैं, A square minus B square equal to होता है ए माइनस बी और होता है ए प्लस बी। किसी बच्चे को लगता होगा कि ये आया कहां से, तो बच्चों ये भी मैं बताऊंगा कि ये वाला ए माइनस बी और ए प्लस आया कैसे, इसका फॉर्मूला ही क्यों बनेगा। अभी के टाइम में चलो लिखो sine square theta equal to one minus cos square theta. तो बच्चों ये है ए स्क्वायर और ये समझ लो बी स्क्वायर है, तो ये वन का स्क्वायर है ये, है ना, ये वाला किसका स्क्वायर है, वन का स्क्वायर, और ये तो दिया हुआ है कॉस स्क्वायर थीटा, मतलब ए की, ए की वैल्यू वन है और बी की वैल्यू कॉस स्क्वायर थीटा है। इसमें पुट करके देखो A minus B A plus B, तो क्या बन जाएगा बच्चों, इसको देखते हैं ये बन क्या जाएगा, ये कैसा बन जाएगा, इसको लिखने का ट्राई करते हैं। ये बन कैसे जाएगा, सेम इसी को लिखूंगा तो ये हो जाएगा वन माइनस कॉस थीटा और ये हो जाएगा वन प्लस कॉस।
हो गया one minus cos theta one plus cos theta. तो बच्चों दूसरा फॉर्मूला ये है, sine square theta equal to one minus cos theta one plus cos theta. किसी किसी बुक में इस फॉर्म में दिया हुआ है, कैसे? साइन स्क्वायर थीटा को और क्या लिख सकता हूं बच्चों मैं, साइन थीटा, साइन थीटा ऐसा लिख सकता हूं टू फॉर्म में, साइन थीटा साइन थीटा, ये इसी से बना है साइन स्क्वायर थीटा। इसी को क्या लिखूंगा मैं, वन माइनस कॉस थीटा, और ये हो जाएगा one plus cos theta, one plus cos theta. तो बच्चों ये क्या हो जाएगा, इसको और क्या लिख सकता हूं मैं, इसको ऐसा लिख सकता हूं क्या, ऐसा भी लिख सकता हूं मैं, क्या लिख सकता हूं, चलो देखते हैं कैसे लिख सकते हैं। इसको लिख सकता हूं मैं sine theta divided by one minus cos theta, और इसको लिख सकता हूं one plus cos theta divided by sine theta. ये भी लिखा हुआ आएगा फॉर्मूला, तो तुम्हें रटने की जरूरत नहीं है। ये देखो ये भी फॉर्मूला देखने को मिलेगा। तो बच्चों याद रखना ये वाला फॉर्मूला तुम्हें रटने की जरूरत नहीं है। ये जो दिख रहा है ना ये फॉर्मूला, ये मुझे रटने की जरूरत नहीं है, ये तो बहुत ईजी है। Sine theta equal to one minus cos theta one plus cos theta divided by one minus sine theta. तो बच्चों एक सर्कल का डायग्राम पता हुआ, आपको बहुत सारे आइडिया मिल गए। देखो ये सब फॉर्मूला कैसे आया, कहां से आया, आप इजीली निकाल सकते हैं। तो वापस चलते हैं फिर वहीं पे, और फिर वहां से बहुत सारी चीज और क्या करते जाएंगे, डेराइव करते जाएंगे। वहां से बहुत सारी चीज डिराइव करते गए। तो देखो मैं sine square theta plus cos square theta easily derive कर दिया। बच्चों ये टैन थीटा है, टैन थीटा है मतलब टेंजेंट है वही। तो चलो इसके बारे में भी स्टडी करते हैं। इसी लाइन को, इस वाले लाइन को, इस वाले लाइन को क्या बोला गया, टैन थीटा बोला गया गया। इस वाले को यहां तक क्यों बोला गया पता है, इस वाले लाइन को टैन थीटा क्यों बोला गया, क्योंकि बच्चों मैं बताया था कि एक लाइन सेगमेंट होता है, टेंजेंट सेगमेंट। मैं बताया था कि सेगमेंट ऑफ टेंजेंट या length of segment, length of tangent, length of tangent पढ़ाया था। लेंथ ऑफ टेंजेंट जिस पॉइंट से कटा है और इस पॉइंट से जो रहता है, जिस पॉइंट पे कटा है और जिस पॉइंट पे यहां पे कटा हुआ है या कोई भी पॉइंट, वही क्या कहलाता है। मैं बताया था कि आप जिस पॉइंट पे कटा है और जिस पॉइंट से आपको जानना रहता है वही कहलाता है लेंथ ऑफ टेंजेंट। आप देख सकते हो। तो इसीलिए इस वाले लाइन को क्या बोला गया, टैन थीटा बोल दिया गया। ये वाले लाइन को टैन थीटा बोला गया। बच्चों मैं पहले भी बताया ऑलरेडी कि वो लोग क्या करते थे, हर चीज को सर्कल से कनेक्ट करने का ट्राई करते थे। तो ये हो गया टैन थीटा। वैसे ही बच्चों ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये क्या कहलाएगा, चलो इसकी बात करते हैं। यदि मैं इसकी बात करूं, इसकी बात करूं, ये वाला, तो ये क्या कहलाएगा, सेक थीटा कहलाएगा। ये यहां तक जहां पे ये वाला लाइन काटा है सेक थीटा कहलाएगा। क्यों कहलाएगा सेक थीटा? ये चीज दिख रहा है, सेक थीटा क्यों कहलाएगा? सिकेंट है बच्चों, सिकेंट, वो सिकेंट नाम से ही सेक आया है, सिकेंट है ये। तो इस पॉइंट से यहां तक जो गया है वो क्या कहलाएगा, सेक थीटा कहलाएगा। बच्चों इसका कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, इसका कॉम्प्लीमेंट मतलब यहां तक, इसका कॉम्प्लीमेंट यहां तक।
कोसेक थीटा। सेक थीटा का कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? कोसेक थीटा, है ना। और ये tan theta का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा? यहां से यहां तक ये हो जाएगा कॉट थीटा, ये कॉट थीटा, ये वाला कॉट थीटा हो जाएगा। तो इसका कॉम्प्लीमेंट मतलब 90 डिग्री बना रहे हैं, इस साइन का 90 डिग्री ये बना रहा है। अब बोलोगे tan theta का तो 90 डिग्री मुझे नहीं दिख रहा है सर, ये तो 180 टाइप का दिख रहा है, tan theta में कॉट थीटा 180 टाइप का दिख रहा है, मुझे 90 नहीं दिख रहा है। तो बच्चों जब अलग फॉर्म में इसको बनाओगे, है ना, अलग फॉर्म में इसको बनाओगे, मैं जब नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा तो आपको दिखा दूंगा एक्चुअल में tan theta और कॉट थीटा भी एक दूसरे के कितने पे है, 90 डिग्री पे है। कितने पे है? 90 डिग्री पे। प्लीज याद रखना ये भी अपने आप में 90 डिग्री है। चलो बच्चों, तो इसी डायग्राम को, इसी को अलग से मैं बनाता हूं, अलग से, और उसको फिर देखते जाते हैं कि ये कैसे बनेगा। अलग से एक पेज ले लेता हूं मैं, न्यू पेज ले लेता हूं, न्यू पेज। इसी न्यू पेज पे पूरा स्टडी करते हैं उसी सर्कल के बारे में। तो सबसे पहले थोड़ा बड़ा बनाना पड़ेगा मुझे, इसलिए है थोड़ा बड़ा बनाना पड़ेगा, बड़ा शेप लेना पड़ेगा। तो ये बड़ा शेप ले लिया मैं, कौन से कलर का लेते हैं, जो कलर अच्छे से दिखे। पूरे फॉर्म फॉर्मूले जो है यहीं से हम लोग क्या कर लेंगे, क्लियर कर लेंगे। ये दिख रहा होगा अच्छे से। चलो चलो बच्चों, लाइन खींच बना लो, लाइन बना लेते हैं, दो लाइन बना लेते हैं, हमें जरूरत पड़ेगा दो लाइन का, दो लाइन बना लेते हैं, है ना। ये एक लाइन हो गया, दूसरा लाइन भी मैं बना लेता हूं, दूसरा लाइन, दूसरा लाइन भी बना लेते हैं। ये बीचों बीच गया है, दो लाइन, ये दो लाइन हो गया। आराम से इसको देखेंगे, इसको और थोड़ा साइड ले आता हूं मैं, मूव कर लेता हूं, क्योंकि यहीं से बहुत सारे फॉर्मूला डिराइव कर जाऊंगा, जिसको आप रटते रहते हो वो पूरा डिराइव कर देंगे। या इसको उधर रखता हूं तो ये इधर दोनों साइड अलग अलग फॉर्मूला का डिराइव बीच में रख दूं क्या, यहाँ पे टोटल फोर फॉर्मूला रखेंगे तो इजीली डिराइव हो जाएगा। यहाँ पे रखता हूं मैं। चलो बच्चों, ये क्या किए थे हम लोग, देखते जा रहे हैं। जो जो लाइन बनाया था, एक लाइन ऐसे बना लो, ये लाइन है ना, एक लाइन ऐसा बना हुआ था। फिर उसके बाद इसको एक्चुअल में ये वाला लाइन बनाना था हमें, तो इसको डिलीट कर देता हूं मैं। ये इसको हम लोग किस वाले लाइन को बना सकते हैं, ये वाले लाइन को, ये लाइन बनाया था। फिर फिर कौन सा एक और लाइन यहाँ पे बनाया था, कौन सा, ये लाइन, ये कॉर्ड है, कॉर्ड है, ऐसा कॉर्ड बनाया था, है ना। फिर चलो इसको अब अगला लाइन बनाते हैं। टेंजेंट बनाया था मैं, टेंजेंट, टेंजेंट का मतलब क्या होता है बच्चों, जो इसको एक लाइन से काटे, है ना, ये ये यहाँ पे कट कर रहे हैं, ये ये टेंजेंट बना दिया मैं। फिर उसके बाद ये इतना ही तो करना था अपने को, है ना, इतना ही करना था। चलो ये वाला वैल्यू क्या था बच्चों, ये था साइन थीटा। इसको ओ ले लेता हूं, ये ए है, ये बी है, ये वाला सी है, ये वाला डी है, है ना। ये वाला पूरा टोटल, ये वाला पूरा टोटल कितना था, इस वाले टोटल को क्या बोला गया, सेक थीटा। इसका कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, ये वाला बच्चों ये हो जाएगा कोसेक थीटा, ये है कोसेक थीटा, ये सेक थीटा, ये कोसेक थीटा। ये वाला क्या था बच्चों, ये वाला, ये वाला लेंथ क्या था, टैन थीटा, ये वाला क्या था, टैन थीटा। ये वाला वैल्यू क्या था बच्चों, ये वाला कॉट थीटा, ये वाला वैल्यू क्या था, कॉट थीटा था। तो ये देख लो, ये वाला था कॉट थीटा, ये वाला था टैन थीटा, टैन, ये वाला सेक थीटा था, ये वाला था कोसेक थीटा। एक का हम लोग डेरिवेशन कर चुके हैं साइन वाला, और ये वाला वैल्यू क्या था बच्चों, ये वाला था कॉस थीटा, ये वाला था कॉस थीटा। तो हम लोग ऑलरेडी ऑलरेडी हम लोग क्या कर चुके हैं, एक प्रूफ कर चुके हैं, जिसको यहां पे लिख देता हूं मैं, क्या कर चुका हूं, कौन सा ट्रायंगल लिया था, मैं लिख देता हूं मैं ये वाला, ये बी था ना बच्चों, ये बी है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे बी है ना। तो मैं कौन सा ट्रायंगल लिया था, ट्रायंगल ए बी और ओ लिया था, triangle A O B, A O B कौन सा ट्रायंगल लिया था, चलो लिख लेते हैं, triangle, triangle A O B लिया था। इस ट्रायंगल में मैं जानता हूं पूरा पाइथागोरस थ्योरम लगाना है, ये है वन, ये है वन वैल्यू। चलो पूरा पाइथागोरस थ्योरम लगाओ बच्चों, पाइथागोरस लगाओगे तो ये वाला है हाइपोटेनस स्क्वायर, ये वाला है परपेंडिकुलर स्क्वायर और ये बेस का स्क्वायर। तो क्या लिखा था मैं, क्या लिखा था, sine square theta plus cos square theta equal to one. इसके बहुत सारे अलग अलग फॉर्मूले आए थे, बहुत सारे फॉर्मूले, उस उसको क्या करना बच्चों यहाँ पे लिख सकते हो। तो और इस, इसका और क्या बना था, ये लिखा था sine square theta equal to हुआ था वन माइनस कॉस स्क्वायर ये। फिर इस one minus cos square theta को किस फॉर्म में तोड़ा था मैं, A square minus B square को, इसको ऑलरेडी बना चुका हूं। चलो बच्चों दूसरा देखते हैं, दूसरा किसमें देखेंगे, इस इस ट्रायंगल में देखते हैं। कौन से ट्रायंगल में, इस वाले में देखो, कौन से ट्रायंगल में, दूसरा किसमें देखते हैं, दूसरा ट्रायंगल, ट्रायंगल ए ओ सी में देखते हैं, ए ओ सी में, ए ओ सी में।
ये बताओ, मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं, ये एंगल कितना होता है, 90 डिग्री है ना, ये वाला एंगल कितना होता है, 90 डिग्री होता है। तो बच्चों ये, ये ट्रायंगल बन गया, ये वाला ट्रायंगल, इस ट्रायंगल का हाइपोटेनस कौन है, ये है, दिख रहा है। इस ट्रायंगल का हाइपोटेनस कौन है, ये वाला है, ये दिख रहा होगा बच्चों, ये हाइपोटेनस है, ये वाला ट्रायंगल, ये इस ट्रायंगल में ये वाला कौन हाइपोटेनस है, कौन, ओसी, मैं ले रहा हूं ए ओ सी को पढ़ा रहा हूं। तो देखो ये वाला, तो इसको हाइपोटेनस का स्क्वायर, आप लोग जानते हो हाइपोटेनस का स्क्वायर, कर्ण का वर्ग बराबर क्या होता था, लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, उसी को hypotenuse square equal to perpendicular square plus base square. तो ये हो गया सेक स्क्वायर। उसके बाद मैं क्या कर सकता हूं इसको सेक स्क्वायर, ये हो गया टोटल, देखो ये सेक स्क्वायर, फिर उसके बाद इसको लिख सकता हूं वन प्लस टेन स्क्वायर। देखो लिख दिया बच्चों, मैं आसानी से क्या लिख दिया मैं यहां पे देख लो, sec square theta equal to लिख दिया मैं one plus one plus tan square theta, दिख गया। अब बच्चों इसी को और क्या लिख सकता हूं, इसी को क्या लिख सकता हूं मैं, sec square theta minus tan square theta equal to one भी लिख सकता हूं ऐसा। तो ये तुम्हारा पहला फॉर्मूला हो गया जिसको याद करते रहते हो, रटने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप इस, इस डायग्राम को समझ लो, आंसर आपके सामने है। तो ये हो गया sec square theta equal to one plus tan square theta, ये हो गया सेक स्क्वायर थीटा माइनस इस, इस टेन स्क्वायर थीटा को इस साइड ले, ले, ले लिया मैं लेफ्ट हैंड साइड, तो ये प्लस था जो वो क्या हो गया माइनस में हो गया, minus tan square theta equal to one हो गया। अब देखते हैं चलो इसको बच्चों, इसके के बारे में क्या पढ़ा था, A square minus B square equal to क्या होता है, ए माइनस बी और ए प्लस बी। इसी के फॉर्म में इसको भी तोड़ो तो क्या हो जाएगा, sec, sec theta minus tan theta, फिर क्या लिख सकते हैं sec theta plus tan theta equal to क्या हो जाएगा वन। दिख रहा होगा ये ऐसा, sec theta minus tan theta, sec theta plus tan theta equal to one. बच्चों इसी को क्या लिख सकता हूं मैं, sec theta minus tan theta equal to हो जाएगा one plus sec theta plus tan, tan theta. तो ये एक क्या हो गया तुम्हारा, एक, एक फिर न्यू फॉर्मूला बन गया, ये न्यू फॉर्मूला बन गया ये। इसी को और क्या लिख सकता हूं मैं, ऐसा लिख सकता हूं क्या, ऐसा भी लिख सकता हूं तो क्या कि sec theta plus tan theta equal to one upon sec theta minus tan theta. तो ये बन गया, फिर एक फॉर्मूला बन गया बच्चों, है ना, फिर एक फॉर्मूला बन गया ऐसा। तो बताओ मुझे कहां ये कुछ रटने की जरूरत कहां है, इसको जरूरत ही नहीं पड़ रही है कुछ रटने वटने की। क्यों जरूरत नहीं पड़ रही है, क्योंकि ऑलरेडी मेरे को सब दिख रहा है। अगला बच्चों, अगला मेरे को ट्रायंगल कौन सा दिख रहा है, अगला ट्रायंगल तीसरे में चलते हैं, तीसरे ट्रायंगल में, तीसरे ट्रायंगल में आप चले जाओ, तीसरे ट्रायंगल में चले जाओ। तीसरे ट्रायंगल की यदि मैं बात करूं, तीसरे ट्रायंगल की बात करूं मैं, इसको थोड़ा सा इरेज कर लेते हैं यहाँ पे। तीसरे ट्रायंगल की बात करूं तो देखो ट्रायंगल कौन सा दिख रहा है, मुझे ट्रायंगल दिख रहा है। ट्रायंगल कौन सा, ए ओ डी, ये वाला ट्रायंगल दिख रहा होगा बच्चों, ए ए ओ डी दिख रहा है कि नहीं है ट्रायंगल। अब इस ट्रायंगल से मुझे फिर लगाओ, फिर पाइथागोरस थ्योरम लगाओ। इसके लिए बताओ, यहां पे तो आप जानते हो कि ये 90 डिग्री बनता है, तो ये सामने वाला ये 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 कौन सा होगा, ये वाला, ये हो जाएगा कौन सा, हाइपोटेनस। हाइपोटेनस ये हो जाएगा बच्चों, है ना, और ये और ये परपेंडिकुलर और बेस हो जाएगा। तो चलो हाइपोटेनस लिखते हैं, तो ये हो जाएगा cosec square theta equal to हो जाएगा वन प्लस लिख लेते हैं कॉट स्क्वायर थीटा। बच्चों इसी को और क्या लिख सकता हूं मैं, cosec square theta minus cot square theta equal to one. फिर यहां पे A square minus B square वाला लगाओ, A square minus B square वाला फॉर्मूला, तो ये क्या हो जाएगा, कोसेक, क्या लिख सकता हूं, cosec theta minus cot theta, और इसको और क्या लिख सकता हूं, cosec theta plus cot theta equal to हो जाएगा वन, ये हो जाएगा। इसी को और क्या लिख सकता हूं बच्चों, चलो इसको ऊपर ले जाते हैं हल्का सा, है ना। इसी को और क्या लिख सकता हूं बच्चों, मैं ऐसा लिख सकता हूं cosec theta minus cot theta equal to one by cosec cosec theta plus cot theta. तो ये क्या बन गया तुम्हारा, एक एक फॉर्मूला बन गया, एक ये भी बन गया, एक फॉर्मूला ऑलरेडी कहां पे था, ये था। और एक और क्या बना सकते हैं, इसी को और क्या लिख सकते हैं बच्चों, इसको और क्या लिख सकता हूं, इसी को ऐसा भी लिख सकता हूं cosec theta plus cot theta. ये देखो इसी को कोसेक थीटा प्लस कॉट, इसको नीचे ले आऊंगा मैं तो ये क्या हो जाएगा, one by cosec theta minus cot theta. अब बच्चों इतना ही फॉर्मूला है जिसको हम लोग क्या करते हैं, याद करते रहते हैं, रटते रहते हैं। ये cosec square theta equal to one plus cot square theta, ये सब ऊपर का भी पढ़े हैं, ये सब हम लोग याद करते रहते हैं। ये सब sec theta minus tan theta equal to ये होता है। बच्चों कोई जरूरत नहीं है आपको याद करने की, सिंपल आप क्या करो, ये वाला डायग्राम सीखो। बच्चों बोलोगे ये डायग्राम में नाम कैसे आया, कैसे हुआ, ये मुझे कोसेक और कॉस ये समझ में नहीं आ रहा है। बच्चों अच्छे से वीडियो को बार बार देखना, ये देख लो। सबसे पहले मैं यूनिट यूनिट सर्कल का यूज किया हूं। यूनिट सर्कल मतलब जिसका यूनिट वन है। किसी बच्चे को पांच लेने का भी मन है तो करके देख लेना बच्चों, उसमें पांच में आपका कैलकुलेशन बड़ा होगा, बाकी सब यही आएंगे, चाहे पांच लो, दस लो, पंद्रह लो, कुछ भी लो। वो लोग क्या है, इजी करने का सोचते थे, इजी हो रहा है वन लेने से, इसलिए यूनिट सर्कल में वन लिया गया। अब फाइव लेना है फाइव ले लो, वैल्यू तो सेम ही आएगा, सब जितना भी पढ़ोगे सब सेम आएगा, क्योंकि एक दूसरे को क्रॉस कर जाएगा, कट जाएगा वो। तो बच्चों याद रखना ये यूनिट सर्कल क्यों बोला गया, क्योंकि इसका रेडियस में वन माना। दूसरा, जब ये वन माना तो ये वैल्यू जब मैं फॉर्मूला लगाया, कौन सा फॉर्मूला जिसको मैं पढ़ा हूं ऑलरेडी, है ना, जिसके बारे में ऐसा क्यों हुआ, कि इसकी और इसका हमेशा जब भी आ, करते थे हम लोग तो हमेशा साइन थीटा इक्वल टू आता था पी बाई एच। वहां से ये मैं निकाल के दिखाया था, ये साइन थीटा कैसे आया, ये कॉस थीटा कैसे आया। बच्चों एक ट्रायंगल इसको बना लो, ट्रायंगल देखो ना, एक ट्रायंगल इसको बनाया मैं, इसी को एक ट्रायंगल तो बनाया मैं, ये देखो इसको एक ट्रायंगल बनाया, एक ट्रायंगल इस वाले को बनाया, एक ट्रायंगल इसको बनाया थर्ड, और एक बार इसको बनाया था, एक बार इसको, एक बार इसको और एक बार इसको। तीनों में पाइथागोरस थ्योरम लगा दो। तीनों में जैसे ही पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे बच्चों आपके पास बहुत सारे फॉर्मूले आपके सामने हो जाएंगे। तो अब, अब क्वेश्चन उठा था कि इसका सेक ही नाम क्यों रखे थे, सिकेंट थीटा होता है ये, सिकेंट थीटा, क्योंकि बच्चों ये लाइन क्या कर रहा है, टू पॉइंट पे क्रॉस कर रहा है, ये पॉइंट और ये पॉइंट। और सिकेंट लेंथ क्या होता है, तो सिकेंट लेंथ क्या होता है, तो बच्चों याद रखना किसी भी पॉइंट से निकालते हैं वो, और दूसरा पॉइंट यदि यहां पे इसके लिए सेंटर में है तो ये हो कहलाएगा इसका सिकेंट। इसके लिए यहां पे ये सेंटर है ये वाला, तो सेंटर पॉइंट से, ये सेंटर पॉइंट से कोई भी दूसरे पॉइंट पे वो लेंथ कहलाता है टेंजेंट लेंथ। आप मेरे टेंजेंट लेंथ क्या होता है वीडियो देखिए, तो ये टैन थीटा इसलिए आया, ये कॉट थीटा, एक कंफ्यूजन बस रहा होगा कि कॉट थीटा जो है वो कैसे आया है, ये तो मुझे 180 टाइप का लग रहा है, 180 डिग्री। बच्चों ये एक्चुअल में अब दूसरा जब ट्रायंगल में दूसरा सर्कल के फॉर्म में बनाऊंगा तो उस सर्कल में टेन थीटा और कॉट थीटा क्या लगेगा, क्या लगेगा तुम्हें, ऐसा लगेगा कि ये दोनों क्या है, लगेगा नहीं, होता ही है 90 डिग्री पे होता है, इसलिए एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट है। ये वाला साइन थीटा मतलब कॉस थीटा जो है साइन थीटा का कॉम्प्लीमेंट है, वैसे ही कोसेक थीटा सेक थीटा का कॉम्प्लीमेंट है, वैसे ही कॉट थीटा टेन थीटा का कॉम्प्लीमेंट है। तो बच्चों इस, इस चीज को, इस चीज को प्लीज अच्छे से पढ़ो। पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है किसी बच्चे को पता नहीं है तो बच्चों ये आपके वीडियो मेरे देखने पड़ेंगे, और मैं बहुत अच्छे से पढ़ाने का ट्राई किया हूं मैं, और रीज़न के साथ हम लोग जब स्कूल में थे और इवन मैं पूरे आ, बहुत सारे यूट्यूब चैनल देखा हूं मैं, अच्छे अच्छे टीचर लोगों का, आ, बच्चे ये हमेशा रटाते रहते हैं, जिसको मेरे को लगता है ये सब कुछ रटने की ज़रूरत नहीं है, आपके सामने ही है सब कुछ, है ना। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, और थैंक यू वेरी मच, और अगेन थैंक यू। तो बच्चों तुम लोगों को शायद वो डाउट रहा होगा कि आ, इस, इस वाले में टेन थीटा और कॉट थीटा जो है वो आ, 180 डिग्री मुझे बनाते हुए लग रहा है, कॉम्प्लीमेंट नहीं लग रहा है। तो बच्चों ऐसा भी डायग्राम बनता है, आप नेट से सर्च कर सकते हैं। ये देखो कॉट थीटा और टेन थीटा ये वाला होता है, ये एक दूसरे से 90 डिग्री बनाते हैं, बाकी साइन थीटा कॉस थीटा है। हम लोग प्रेफरेंस इसको लिए इसको पढ़े हैं पूरा, तो इसके बारे में हम लोग पूरा स्टडी इसके बारे में किए हैं, इस वाले के बारे में पढ़े हैं। तो इस वाले जैसे आप ट्रायंगल को याद करोगे बच्चों, आपको ट्रायंगल को ये सर्कल और ट्रायंगल जो बना हुआ है उसको देख के पाइथागोरस थ्योरम आप लगाते जाओगे तो आपके पूरे सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो बच्चों प्लीज ये प्रैक्टिस करते जाना। मैं एक्चुअल में इस, इसको बना रहा था मैं, सो कुछ टाइम के लिए पॉज कर दिया sir, so thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.